लगी आदी रात को टीवी देख रहा होता है और टीवी देखते देखते वो सो जाता है तबी अचानक से टीवी के सामने एक अजीब सी औरत खड़ी थी जिसके लंबे लंबे बाल थे और वो लड़की बहुत बुरी तरह रो रही थी तबी अचानक से लगी की आँग खुल चाकर देखता है तो जैसी लख्टी आँगे भढ़ रहा था तो लख्टी को एक कमरा दिखता है और उस कमरे के अंदर से व रोने की अवाज आ रहा है ती पर अचालक से व रोने की अवाज हसी में बदल जाती है तब ही उस कमरे का गेट धीरे से खुलने लगता है लकी बहुत बुरी तरह डर जाता है लकी को उस कमरे में से एक हाँ दिखता है लकी बहुत हैरान हो जाता है और दोड के अपने कमरे में जाता है लकी एक बैट लेता है और उस कमरे के ओवर बढ़ता है तो जैसी वो कमरे के पाथ जाता है कमरे का गेट अपने आप खुल जाता है तो लक्की उस कमरे को गौड से देखता है लेकिन उसे क्या पता था जो वो ढूंड रहा है वो उसके बीचे है